हेलो दोस्तों, वेलकम टू अकाउंटिंग सीखो दोस्तों, आज की यह वीडियो भी हमारी बिजनेस कमिनिकेशन के बारे में ही है और इस वीडियो में हम समझेंगे इफेक्टिव लिसनिंग के बारे में अब हमारा जो सब्जेक्ट है बिजनेस कमिनिकेशन इसमें listening का बहुत ही important role होता है अब listening से मतलब यह है कि किसी भी message या information को ध्यान से सुनना और उसे समझना इस तरह किसी भी message की meaning को एक thoughtful manner में सुनना और उस message में कोई कहना क्या चाहरा है उसे understand करना या समझना वही हमारी listening कहलाती है अब आईए यहाँ एक listening की definition देखते हैं Listening is the ability to accurately receive and interpret messages in the communication process Listening is a key to all effective communication Listening यानि सुनना communication process में जो message या information होती है उसे सही तरीके से receive करना यानि प्राप्ट करना और उसे explain करने की ability यानि शमता है अब communication effective तभी होगा जब receiver उस message या information को अच्छे से सुनेगा और उसे interpret करेगा यानि समझेगा तो अगर आप communication को और effective बनाना चाहते हैं तो listening ही वक्की है जिससे communication effectively किया जा सकता है अब यहां listening की एक और छोटी सी definition है according to Johnson listening is the ability to understand and respond effectively to oral communication इसका मतलब यहां है कि listening oral communication को समझने और प्रभावी तरीके से उस पर प्रतिक्रिया करने feedback देने या respond करने की एक शमता है तो oral communication वह होता है जिसमें बोल कर एक दूसरे से communication किया जाता है तो यह जो listening होती है या कई types की होती है तो आईए अब आगे इसके types के बारे में समझते हैं types of listening इसमें सबसे पहला type है active listening active listening का सीधा समतलब यहां है कि कोई person जो आप से बात कर रहा है कोई message या information deliver कर रहा है और आप उसे focus होकर उस person की बातों को ध्यान से सुन रहे हैं आप अपना response भी दे रहे हैं यानि feedback दे रहे हैं अपनी body language के थुरू यह show कर रहे हैं कि आप उनकी बातों को full attention के साथ सुन रहे हैं अपनी body को speaker की तरफ घुमा सकते हैं या थोड़ा सा जुका सकते हैं nod करना यानि सर हिलाना या सारे listening के sign होते हैं या show करता है कि आप सामने वाले की बातों में interested हैं listening का दूसरा type है empathetic listening empathetic listening में आप किसी person की बातों को ही नहीं सुन रहे हैं बलकि अगर वा person आप से कुछ बता रहा है वा अगर आप side है वो कुछ आप से बता रहा है तो आप उसकी feelings को भी समझ रहे हैं उसकी जगा पर आप अपने आप को रखकर उस तरीके से समझ रहे हैं तो या empathetic listening में आता है अगला type है critical listening इसमें अगर आपको किसी ने कोई बात बताई है तो आप उसे सुने और समझ गए अब उसे आप evaluate कर रहे हैं कि वा जो बोला है वा सही है या फिर नहीं उसके positive points क्या है उसके negative points क्या है इन सारी चीजों को जानने के बाद अपना opinion दे रहे हैं तो इस तरह इसमें आप important notes बना सकते हैं कुछ key points को लिख सकते हैं next है selective listening तो इसका मतब या है कि किसी भी message को पूरा और as it is ना सुनना उसमें selection करना तो कोई person उसी speaker से वही सुनना चाता है जो उसके काम की चीज है तो वह बस उसे ही सुनता है बाकी की चीजें वह छोड़ देता है उस पर ध्यान नहीं देता है तो वह अपनी wish के according सिर्फ उन्हीं बातों को सुनता है जिस पर उसका belief है तो या हमारी selective listening कहलाती है यानि कि वही सुनना जो काम की चीज है बाकी बातों को ignore कर देना नेक्स्ट है informational listening तो informational listening is listening to learn या listening students के लिए काफी important होती है जहां वे information को gain करते हैं इसमें उन्हें अपना opinion या feedback देने की जरूरत नहीं होती है कहीं से कुछ भी कोई भी information मिले उसे अच्छे से सुनना informational listening में आता है नेक्स्ट है pretending listening pretend means बहाना करना या दिखावा करना कि सुन रहे हैं पर ऐसा नहीं होता है तो एक listener जो किसी message को सुन रहा है वा ऐसे expression सामने वाले को देता है कि जैसे वा उसे बड़े ध्यान से सुन रहा है पर असल में वा सिर्फ उपर से उन्हें सुनता है इग्नोर करता है तो इस तरह की जो listening होती है उसे हम pretending listening बोलते हैं next है suggestive listening suggest means सुझाव देना, suggest करना तो जो हमें सही लग रहा है उसे बताना तो इसमें कोई person अपनी problems को किसी दूसरे person से discuss करता है अब वा दूसरा person जो है वा single person हो सकता है या कई लोगों का group भी हो सकता है तो वा इसे ध्यान से उसकी problems को सुनते हैं और उसके according उसे suggestion देते हैं उनकी help करते हैं तो इस तरह suggestive listening को supportive listening भी कहा जाता है listening का next और last type है intuitive listening intuitive listening वा होती है जब कोई person किसी speaker की बात को सुन रहा है और same time पर उसके mind में भी अलग-अलग बातें चल रही है उसके अपने अलग-अलग dialogue दिमाग में घूम रहे हैं जिससे वाई speaker के message को सही से नहीं सुन पाता है तो यही intuitive listening कहलाती है तो इस तरह listening के वक्त दिमाग इन सारे internal खयालों से free होना चाहिए तब ही हम अच्छे से किसी को सुन पाएंगे तो दोस्तों यही सारे listening के types थे इसके अलावा भी और होते हैं पर यहां मैंने सिर्फ art को ही discuss किया है तो उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ समझ में आया होगा अगर यह वीडियो आपको useful लगी हो और आगे भी ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को subscribe करें और bell icon को भी जरूर on रखें ताकि आगे की आने वाली notification आपको मिल सके business communication की और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल की playlist में जा सकते हैं और short वीडियो देखने के लिए आप Instagram पर भी follow कर सकते हैं Thank you